नमस्कार, सन्मार्ग लाइव में आपका स्वागत है। सुबह की सुर्खियों के साथ मैं हूं कीर्ति तिवारी और मैं आपको बताऊंगी कि झारखंड के कुछ प्रतिष्ठित अखबारों ने किन किन खबरों को प्रमुखता से उठाया है। सबसे पहले मैं बात करूंगी अपराधियों के बढ़ते मनोबल की खबर की, और इस खबर को लगभग सभी अखबारों ने पहले पन्ने पर ही जगह दी है। अगर मैं सन्मार्ग दैनिक की बात करूं, दैनिक भास्कर की बात करूं, दैनिक जागरण की बात करूं, प्रभात खबर से लेकर हिंदुस्तान तक ने इस खबर को अपने पहले पन्ने पर जगह दी है। और ये खबर है लालपुर की। जेवर व्यवसायी दो भाइयों को लालपुर में मारी गोली, दोनों भाइयों की स्थिति जो है वो गंभीर बनी हुई है। डकैती का प्रयास किया, विरोध करने पर अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया। अपराधी बाइक पर आए थे, दो बाइक पर आए, पांच अपराधी, दोनों भाइयों को मारी तीन गोलियां। सीसीटीवी फुटेज में अपराधियों की जो तस्वीर है वो कैद हो गई है। पुलिस छानबीन में जुटी है। दोनों भाइयों का इलाज जो है, रोहित खिरवाल और राहुल खिरवाल, दोनों का इलाज रिम्स में चल रहा है। रोहित खिरवाल की उम्र लगभग 40 वर्ष है और राहुल खिरवाल की उम्र 35 वर्ष के करीब है। गहना घर, लालपुर स्थित गहना घर यानी कि जेवर ज्वेलरी की शॉप है, वहां दोनों भाइयों को अपराधियों ने अचानक गोली मार दी और दोनों की स्थिति जो है गंभीर बनी हुई है। लेकिन इस घटना ने सभी को दहशत में डाल दिया है, सकते में डाल दिया है। लालपुर इंस्पेक्टर अरविंद कुमार सिंह और कोतवाली inspector Shyamnand Mandal technical cell के सदस्यों के साथ प्रतिष्ठान और आसपास लगी सीसीटीवी फुटेज को लगातार खंगाल रहे हैं और अपराधियों की तलाश जो है वो लगातार जारी है। तो इस खबर ने जो है वो सभी का दिल दहला दिया। दिन दहाड़े इस घटना को अंजाम दिया गया है और इस खबर को सभी अखबारों ने अपने पहले पन्ने पर तरजीह दी है कि राजधानी में किस तरह से अपराधियों का मनोबल जो है वो बढ़ रहा है। वहीं सन्मार्ग दैनिक में एक और खबर है, सेना ने गुमला के संतोष की शहादत का लिया बदला, रांची पहुंचा शहीद का पार्थिव शरीर। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर सैनिकों को दी श्रद्धांजलि। तो पांच पाक सैनिक ढेर, चार चौकियां तबाह। तो संतोष संतोष की शहादत का बदला जो है वो ले लिया गया है। राज्यपाल ने संतोष को, शहीद संतोष को जो है वो श्रद्धांजलि दी है और शहीद संतोष के भाई ने भी कहा है कि अगर उन्हें भी मौका मिला तो वो भी देश की सेवा करेंगे, देश की रक्षा करने से पीछे नहीं हटेंगे। वहीं 25 साल बाद झारखंड को मिले 2504 दरोगा। भय मुक्त, उग्रवाद मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त राज्य बनाना सरकार की प्राथमिकता, ये कहा है सीएम रघुवर दास ने हजारीबाग के पुलिस अकादमी में पासिंग आउट परेड में रघुवर दास ने हिस्सा लिया। साइबर क्राइम रोकने पर रहेगा विशेष फोकस, ये बात भी कही। तो 2012 दरोगा हैं झारखंड के निवासी। नक्सलवाद की समस्या को दूर करने में सहयोगी बनेंगे, ये कहा है डीजीपी कमल नयन चौबे ने। तो 25 साल बाद झारखंड को जो है 2504 दरोगा जो हैं वो मिले हैं। वहीं अभिजीत बनर्जी को पत्नी संग इकोनॉमिक्स का नोबेल, तो इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कारों की घोषणा की गई। अर्थशास्त्र का नोबेल इस साल भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक अभिजीत बनर्जी के अलावा एस्थर डुफ्लो और माइकल क्रेमर को मिला है। वैश्विक गरीबी को कम करने के लिए प्रयोगात्मक दृष्टिकोण के लिए इन्हें जो है वो सम्मानित किया गया है। इस खबर को भी सन्मार्ग दैनिक ने पहले पन्ने पर ही जगह दी है। वहीं किसानों को समृद्ध व सशक्त बनाना लक्ष्य, मुख्यमंत्री ने इजराइल रवाना होने वाले किसानों को जो है वो शुभकामनाएं दी हैं। इस खबर को दूसरे पन्ने पर उठाया गया है। साथ ही भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता सह राष्ट्र सांसद सुधांशु त्रिवेदी आज रांची आएंगे। तो राज्यसभा सांसद सह भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी जो हैं वो आज रांची आएंगे और भाजपा झारखंड प्रदेश मीडिया प्रभारी शिवपूजन पाठक ने इस बात की जानकारी दी है। 12 बजे हरमू स्थित भाजपा प्रदेश कार्यालय में मीडिया प्रबंधन समिति के सदस्यों के साथ जो है वो बैठक करेंगे। तो विधानसभा चुनाव नजदीक हैं, बैठकों का दौर जो है वो लगातार जारी है। तो इस खबर को दूसरे पन्ने पर जगह दी गई है। विधानसभा चुनाव में एनडीए का मुकाबला नहीं भाजपा। तो प्रतुल शाहदेव ने कहा है कि विधानसभा चुनाव में एनडीए का कहीं से कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता है कोई भी। तो इस खबर को दूसरे पन्ने पर जगह दी गई है। वहीं जेल में बंद अपराधी धीरज जलान के घर से 17 देशों की करेंसी मिली। बरामद करेंसी में डॉलर से रियाल तक है शामिल। वाहनों के शीशे तोड़ चोरी करने वाला गिरोह चलाता था। खूंटी, रामगढ़, हजारीबाग, गुमला, लोहरदगा तक सक्रिय था यह गिरोह। इस खबर को तीसरे पन्ने पर जगह दी गई है। वहीं अब 19 व 20 को चलेगा काम छोड़ो नाम जोड़ो अभियान। राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्रों की नई मतदाता सूची प्रकाशित, ये कहा है विनय चौबे ने। बीएलओ घर घर जाकर छूटे हुए मतदाताओं का नाम जोड़ेंगे। तो जिन जिन मतदाताओं का नाम लिस्ट में नहीं है, 19 और 20 को चलेगा काम छोड़ो नाम जोड़ो अभियान। उसके तहत जिन जिन मतदाताओं का नाम लिस्ट में नहीं है, बीएलओ उनके घर जाकर उनका नाम जो है वो मतदाता सूची में जोड़ेंगे। तो ये थी सन्मार्ग दैनिक की बात। दैनिक भास्कर का मैं रुख करूंगी। दैनिक भास्कर में भी पहले पन्ने पर लालपुर की ही खबर है। इस खबर को जैसा मैंने बताया सभी अखबारों ने अपने पहले पन्ने पर तरजीह दी है। दोपहर दो बजे लालपुर के भीड़ भाड़ वाले क्षेत्र में हुई वारदात से शहर के व्यवसायियों में खौफ, पुलिस से मांगी सुरक्षा। तो कहीं ना कहीं इस घटना ने आम जनता के साथ साथ सबसे बड़ी बात है व्यवसायियों के दिलों में जो है वो दहशत पैदा कर दी है। पिस्टल लहराते हुए पाँच बदमाशों ने जेवर दुकान में डाला डाका, सोने की 20 अंगूठी लूटी, व्यापारी भाइयों को गोली मारी, दोनों की स्थिति जो है वो गंभीर बनी हुई है। दोनों का इलाज जो है वो रिम्स में चल रहा है। सीसीटीवी, हालाँकि सीसीटीवी फुटेज जो है सीसीटीवी में कैद हो गई है अपराधियों की तस्वीर। पुलिस जो है खंगाल रही है सीसीटीवी फुटेज, कोशिश कर रही है कि उसे अपराधियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जा सके, लेकिन पुलिस को अभी तक सफलता नहीं मिली है। पुलिस लगातार इस कोशिश में है, लेकिन इस घटना ने सभी का दिल जो है वो दहला दिया है। वहीं कश्मीर में शहीद बीएसएफ जवान का शव रांची पहुँचा। आज गुमला में सुबह आठ बजे अंतिम संस्कार किया जाएगा। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने शहीद को श्रद्धांजलि दी, साथ में सांसद सुदर्शन भगत भी मौजूद थे, उन्होंने भी श्रद्धांजलि दी और सभी ने कहा एक साथ कि देश को गर्व है शहीदों पर। वहीं बोकारो में हादसा, 10 लाख दस लाख की स्पो, स्पोर्ट्स बाइक से कोलकाता से रांची आ रहे थे विनीत। तेज रफ्तार बाइक कॉलेज बस से जा भिड़ी, होटल लैंडमार्क के मालिक के बेटे की मौत। तो इस खबर को भी दैनिक भास्कर ने पहले पन्ने पर उठाया है। होटल लैंडमार्क के मालिक के बेटे विनीत की मौत हो गई है। तेज रफ्तार बाइक बाइक जो है वो कॉलेज के बस से जाकर टकरा गई। बोकारो में यह हादसा हुआ है। दस लाख की जो है वो स्पोर्ट्स बाइक चला रहे थे विनीत और इत, घटना मतलब इतनी जोरदार थी, एक्सीडेंट इतना जोरदार था कि हेलमेट तक खुलकर बाहर फेंका गया। वहीं जेएनयू से पढ़े अभिजीत बनर्जी के आर्थिक सिद्धांतों से 12 देशों में गरीबी कम हुई, इसलिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 21 साल बाद अर्थशास्त्र के नोबेल में जो है वो भारत भारतीय मूल के हैं अभिजीत, तो भारत का नाम शामिल है। भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी और उनकी पत्नी एस्ते डिप्लो और माइकल क्रेमर को 2019 का अर्थशास्त्र का नोबेल जो है वो दिया जाएगा। पहले पन्ने पर खबर छपी है दैनिक भास्कर में। दूसरे पन्ने की अगर मैं बात करूँ तो दूसरे पन्ने पर एलएलबी पाँच वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स में एडमिशन के लिए 22 को एग्जाम, 60 सीटों पर होगा एडमिशन। क्लेट पास छात्र एंट्रेंस टेस्ट से मुफ्त मुक्त हैं। रांची यूनिवर्सिटी में पहली बार शुरू हो रहे पाँच वर्षीय एलएलबी इंटीग्रेटेड कोर्स में एडमिशन की प्रक्रिया जो है वो चल रही है। जो भी अभ्यर्थी जो है वो उसमें आना चाहते हैं इक्कीस अक्टूबर तक फॉर्म वो जमा कर सकते हैं। तो इस खबर को दूसरे पन्ने पर उठाया गया है।
साथ ही जालान का जाल चोरी और वाहनों के शीशे तोड़ सामान उड़ाने में माहिर था। रांची में चोरी की सबसे बड़ी बरामदगी 18 देशों की 28 लाख की करेंसी समेत एक करोड़ के सामान जो है वो जब्त किए गए। तो बाइक चोरी करते करते चोर गिरोह का सरगना बन गया चौंतीस साल का धीरज जालान। गाड़ी खाना के उसके आवास पर रविवार की रात रांची पुलिस ने छापेमारी की तो एक करोड़ रुपए की चोरी का सामान मिला। साथ ही साथ 18 देशों की 28 लाख की करेंसी भी जो है वो जब्त की गई है। माल घर में छुपा कर रखते थे, चोरी के सामान बेच अंकुत संपत्ति बनाई, खूंटी जेल में बंद है धीरज। तो ये थी दैनिक भास्कर की बात। प्रभात खबर का रुख करेंगे। प्रभात खबर में भी पहले पन्ने पर लालपुर के जेवर दुकान में घुसे पाँच अपराधियों से भिड़े व्यवसायी बंधु, तो अपराधियों ने मारी गोली और सहमे रहे लोग। सीसीटीवी में फुटेज कैद। घटना करीब दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट की लालपुर थाना के अमरावती कॉम्प्लेक्स में गहना घर। तो दो घंटे में रांची से कुजू क्रॉस कर गए अपराधी। दिन दहाड़े वारदात कर अपराधियों ने पुलिस को जो है वो कहीं ना कहीं चुनौती दी है। इस खबर को पहले पन्ने पर प्रभात खबर ने उठाया है और वहीं होटल लैंडमार्क के मालिक के बेटे की हादसे में मौत, इस खबर को भी प्रभात खबर ने पहले पन्ने पर ही उठाया है। साथ ही एक और महत्वपूर्ण खबर है, रिम्स में भर्ती पूर्व विधायक सावना लकड़ा का निधन। अविनाश तिवारी हत्याकांड में आजीवन कारावास की सजा काट रहे खिजरी के पूर्व कांग्रेस विधायक सावना लकड़ा का इलाज के दौरान सोमवार की शाम छह बजकर दस मिनट पर रिम्स में जो है वो निधन हो गया। बिरसा केंद्रीय कारा में पैरालिसिस अटैक के बाद सावना को चार माह पूर्व जेल प्रशासन ने इलाज के लिए रिम्स में भर्ती कराया था। तो सावना लकड़ा की मौत, इस खबर को भी प्रभात खबर ने पहले पन्ने पर ही उठाया है। वहीं धीरज जालान की खबर को दूसरे पन्ने पर जगह दी है प्रभात खबर ने। पुलिस ने चोर गिरोह के सरगना धीरज जालान के घर छापेमारी की और एक करोड़ के सामान जो है वो बरामद किए। साथ ही साथ सरना अखड़ा अखाड़ा स्थल से अतिक्रमण हटाने की मांग जो है वो की गई है। बनहोरा जोजो नगर के ग्रामीण एसडीओ से मिले हैं। युवा दुर्गा पूजा समिति ने डीसी को भी ज्ञापन सौंपा है। तो बनहोरा जोजो नगर के ग्रामीणों व विभिन्न सामाजिक धार्मिक संगठनों के प्रतिनिधियों ने जो है वो उपायुक्त के निर्देश पर सदर एसडीओ से मुलाकात की है और उनकी मांग है कि बनहोरा जोजो नगर के सरना अखड़ा स्थल से अतिक्रमण जो है वो जल्द से जल्द हटाया जाए। ये सभी खबर छपी है प्रभात खबर में। दैनिक जागरण का रुख करेंगे। दैनिक जागरण में भी पहले पन्ने पर लालपुर की ही खबर है। साथ ही साथ आ, होटल लैंडमार्क के मालिक के बेटे की हादसे में मौत हो गई है। इस खबर को भी पहले पन्ने पर ही जगह दी गई है। इस खबर को भी लगभग सभी अखबारों ने पहले या दूसरे पन्ने पर उठाया है, प्रमुखता से जगह दी है।
वहीं आतंक के मामलों पर अदालत का रुख सही नहीं, डोभाल। तो एनएसए ने राज्यों के आतंक विरोधी दस्तों के प्रमुख के साथ बैठक की। आतंक के मामलों पर अदालत का रुख सही नहीं, ये कहा है अजीत डोभाल ने। तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने सोमवार को आतंकवादी मामलों में अदालतों की भूमिका पर जो है वो कहीं ना कहीं नाराजगी जताई है। तो इस खबर को पहले पन्ने पर जगह मिली है दैनिक जागरण में। दूसरे पन्ने की मैं बात करूं तो दूसरे पन्ने पर लालपुर की ही खबर है, अपराधियों के पीछे भागी पुलिस, चकमा देकर हो गए फरार। डिटेल से इस खबर को जो है वो छापा गया है। आज सभी अखबारों में जो है इस खबर को प्रमुखता से उठाया गया है और कहीं ना कहीं ये बताने की कोशिश की गई है कि अपराधियों का मनोबल जो है वो लगातार कितना बढ़ रहा है, जिससे लोग जो है वो कहीं ना कहीं दहशत में हैं। वहीं इसी माह रांची के सुकरहुट्टू में ट्रांसपोर्ट नगर का किया जाएगा शिलान्यास। विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले ही इस काम को पूरा कर लेना चाहती है सरकार। तो रांची के सुकरहुट्टू में प्रस्तावित ट्रांसपोर्ट नगर तथा धनबाद में प्रस्तावित बस स्टैंड के निर्माण के लिए शिलान्यास जो है वो इसी माह हो सकता है। विधानसभा चुनाव से पहले पहले इस काम को पूरा करने का लक्ष्य सरकार ने रखा है। तो ये थी दैनिक जागरण की बात। मैं हिंदुस्तान का रुख करूंगी। हिंदुस्तान में पहले पन्ने पर अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र का नोबेल, इस खबर को पहले पन्ने पर, पूरे पहले पन्ने पर जगह मिली है हिंदुस्तान में। गरीब पर शोध के लिए पत्नी डुफ्लो और क्रेमर के साथ उन्हें सम्मानित किया गया है। वहीं झारखंड पुलिस को मिले एक हज़ार तीन सौ चौंतीस दारोगा। झारखंड पुलिस को सोमवार को एक हज़ार तीन सौ चौंतीस दरोगा मिले हैं। इनमें एक सौ अड़तीस महिलाएं हैं। झारखंड पुलिस अकादमी हजारीबाग में इनका पासिंग आउट परेड हुआ। इस दौरान सभी ने कर्तव्य और निष्ठा की जो है वो शपथ ली और इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री भी शामिल हुए और मुख्यमंत्री ने जो है वो सभी को शुभकामना दी और बधाई दी। मैं दूसरे पन्ने का रुख करूंगी। रिम्स में अब दो बजे से इवनिंग ओपीडी, तो पहले तीन बजे से इवनिंग ओपीडी का संचालन किया जाता था, अब रिम्स में दो बजे से जो है वो इवनिंग ओपीडी चलाई जाएगी। तो रिम्स में ओपीडी के समय में जो है वो कहीं ना कहीं बदलाव किया गया है। मॉर्निंग ओपीडी पूर्व की भांति सुबह नौ बजे से एक बजे तक चलेगी, जबकि इवनिंग ओपीडी जो तीन बजे से चलती थी उसे एक घंटे की, उसमें एक घंटे की वृद्धि की गई है और अब वो दो बजे से चलेगी। वहीं रांची डेहरी एक्सप्रेस ट्रेन अब सासाराम तक जाएगी। सात जगहों पर इस बार दीपावली को लेकर भी खबर है, सात जगहों पर ही बेचे जाएंगे पटाखे। तो रांची में दीपावली के लिए पटाखों की बिक्री जो है वो क्लस्टर में होगी। शहर में सात क्लस्टर बनाए जाएंगे। मोराबादी मैदान, हरमू मैदान, Jaipal Singh stadium, Bariatu housing colony, Shastri मैदान चुटिया, काजू बागान, रातू रोड और पीएचईडी मैदान हीनू में ये क्लस्टर होंगे और पटाखा विक्रेता इन्हीं मैदानों में जो है वो पटाखे की बिक्री करेंगे। सुरक्षा के मद्देनजर यह निर्णय जो है वो लिया गया है। तो ये थी हिंदुस्तान की बात। तो आज की सुर्खियों में फिलहाल इतना ही। खबरों पर अपनी अपडेट और नजर बनाए रखने के लिए sanmarg लाइव सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।